हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहाँ Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराते हैं पूरे वीडियोस, आपको पूरे पूरे सिलेबस के वीडियोस प्रोवाइड कराते हैं हम इस चैनल पर, हमारी वेबसाइट पर और हमारे ऐप पर। अब किस चीज के वीडियोस, आप जिस भी क्लास में हो, के ट्वेल्व that is kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक, कोई भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना हो, maths, physics, chemistry, geography, history, civics, Hindi, English, जो भी पढ़ना हो आपको, अकाउंट्स वगैरह, सारा का सारा अवेलेबल है। आपका पूरा पूरा सिलेबस, पूरा पूरा कोर्स हमने वीडियोस फॉर्मेट में बना रखे हैं, प्लेलिस्ट के फॉर्म में अरेंज्ड है। आप आइए, सर्च कीजिए अपना कंटेंट, आपको जो पढ़ाई करनी है जिस सब्जेक्ट की, और बढ़िया से अपनी पढ़ाई बूस्ट कीजिए, बिकॉज आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा। All the videos are free of cost, so just come up और बढ़िया से पढ़ाई करना शुरू करो और अपने एग्जाम्स की तैयारी शुरू कर दो। मैं हूं जीशान, आपका maths मेंटोर, और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर। आज class 10 के साथ पढ़ाने वाला हूं क्या? आज class 10 को मैं पढ़ाने वाला हूं भाई circles चैप्टर का, 10th क्लास का चैप्टर है circles, उसके NCERT Examples, तीन एग्जाम्पल्स हैं लेकिन तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, लिटरली तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट भले ही इतना ना आया हो, लेकिन यार सेकंड एंड थर्ड एग्जाम्पल जो आज अपन सॉल्व करेंगे ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं यार, मतलब इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप यकीन मानो कि कम से कम पांच पांच छह छह बार आ चुके हैं वो बोर्ड्स में। तो पीवाईक्यूज की श्रेणी में भी आप उन एग्जाम्पल्स को रख सकते हो। यस बिल्कुल, उनको आप पीवाईक्यूज भी पुकार सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, कोई टाइम का वेस्टेज नहीं करेंगे, सीधा चलते हैं हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का पहला क्वेश्चन या पहला एग्जाम्पल क्या है? पेन कॉपी नोटबुक निकाल लो बेटा, एग्जाम आ रहे हैं, एग्जाम की तैयारी में लग जाओ, नहीं तो भाई दिक्कत हो जाएगी, आपके मार्क्स कम आएंगे, स्कोर कम कर पाओगे, पेरेंट्स से डांट गलेगी, है ना। चलो आगे चलते हैं सर। ये रहा हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल। फर्स्ट एग्जाम्पल भाई, prove that in two concentric circles the chord of the larger circle which touches the smaller circle is bisected at the point of contact. सुनो, ये अपन एक्चुअली, एक्चुअली <clears throat> रुकना, इस क्वेश्चन को पढ़ो आप जल्दी से। प्रूव दैट द, जल्दी से पढ़ लो बेटा जो भी लिखा है। Prove that in two concentric circles the chord of the larger circle which touches the smaller circle is bisected at the point of contact. कईयों को तो क्वेश्चन ही समझ में नहीं आएगा, चलो बता देता हूं यार, मुझे अच्छे circles बनाने थे इसलिए मैं ब्लैंक स्लाइड पर आया, अदरवाइज मैं <clears throat> नहीं आता। सुनो, अपन ने बनाया एक सर्किल, कॉन्सेंट्रिक circles की बात हो रही है ना, अपन ने बनाया एक और सर्किल, लेकिन कॉन्सेंट्रिक बनाना है तो इसको अपन को मूव कराना पड़ेगा इसके अंदर, और बेसिकली दोनों circles का एक ही सेंटर होगा, तभी उनको कॉन्सेंट्रिक circles बोला जाता है। ठीक है भाई, बस अब ठीक है आई गेस, हाँ अब ठीक है, परफेक्ट है। इसको बोला जाता है कॉन्सेंट्रिक circles. क्या बोला जाता है सर? कॉन्सेंट्रिक circles, जिनका एक ही सेंटर होता है। ये हो गया सेंटर ऑफ द सर्किल। अब चलते हैं क्वेश्चन फिर से पढ़ते हैं। Prove that in two concentric circles the chord of the larger circle, larger circle की कॉर्ड जो स्मॉलर सर्किल को टच करे। चलो कॉर्ड बनाते हैं लार्जर सर्किल की जो स्मॉलर सर्किल को टच करे। लो भाई गौर से देखना, लार्जर सर्किल में अपन कॉर्ड बना रहे हैं जो स्मॉलर सर्किल को टच करे। लो भैया बना दिया। लार्जर सर्किल के लिए बेटा ये कॉर्ड है, मैं फिर बोल रहा हूं लार्जर के लिए ये कॉर्ड है, ठीक है। This is a chord for larger circle, ठीक है। अब इसको अपन जल्दी से टिल्ट कर देते हैं और बढ़िया तरीके से। ओके, दिख गई कॉर्ड, टच हो रही है बेटा। कॉर्ड क्या होती? बड़े वाले सर्किल में कॉर्ड होगी, मतलब कॉर्ड वो लाइन जो सर्किल के सरकमफ्रेंस पर आ रही हो, समझ रहे हो ना? अभी ठीक है, परफेक्ट है, ठीक है सर। अब इसको थोड़ा सा अपन डार्क कर दें, है ना, तभी तो मजा आएगा। लीजिए ये हो गई अपनी कॉर्ड, ठीक है। नाम कॉर्ड का लिख देते हैं, let us say P Q is a chord. बाहर वाले सर्किल की कॉर्ड है लेकिन अंदर वाले सर्किल को वो टच कर रही है, तो अंदर वाले सर्किल के लिए वो हो जाएगी टेंजेंट। याद रखना, अंदर वाले सर्किल को वो टच कर रही है इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट हो जाएगा बेटा, लेट अस से हम इसको एम नाम दे देते हैं, सेंटर ओ हो गया। गौर से सुनना बेटा, मैं दो चीजें लिखना चाहता हूं। <clears throat> Point number one, P Q is a chord for circle C one C two लिख लेते हैं। ये हो गया सी वन सर्किल वन और ये बाहर वाला हो गया सर्किल टू, ठीक है। P one is a P Q, P Q, P Q is a chord, P Q is a chord, P Q is a chord of bigger circle of C two, of circle C two, of circle C two, which touches the circle C1, which touches the circle C1.
जो सर्किल C1 को टच कर रही है। अब सर्किल C1 को ये टच कर रही है तो सर्किल C1 के लिए ये टेंजेंट हो गई। भाई देखो C1 अंदर है और ये ऐसी लाइन निकल रही है इसको टच करती हुई, तो सर्किल C1 के लिए PQ टेंजेंट हो जाएगी, सही बात है। तो अपन लिखेंगे PQ is a tangent, PQ is a tangent to the circle C1। किसकी टेंजेंट है? C1, छोटे वाले की, टू द सर्किल C1, ठीक है, यस सर। अब इन दोनों पॉइंट्स को लिखना जरूरी क्यों था मैं बताता हूं, सुनो। अभी आप सिर्फ अंदर वाले सर्किल पे फोकस करो, हमें क्या प्रूफ करना है ये देखना। हमें प्रूफ करना है सर, हमें प्रूफ करना है is bisected at the point of contact. ये जो कॉर्ड है ना, ये इस सर्किल के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट एम पर बाइसेक्ट हो रही है। हमें प्रूफ करना है पीएम और क्यूएम इक्वल है। हमें प्रूफ करना है to prove, to prove PM is equal to QM, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है, ये प्रूफ करना है। हो गया, देखो कैसे हो गया, सुनो गौर से सुनो सर। जब हम छोटे वाले सर्किल को देखेंगे और हम छोटे वाले सर्किल के साथ साथ इस टेंजेंट को देखेंगे जो बाहर वाले सर्किल के लिए कॉर्ड है, ऑब्वियसली कॉर्ड है, तो सर ये पॉइंट एम जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है एम और सेंटर ओ, जैसे ही हम इसको जोड़ देंगे तो सर थ्योरम नंबर 10.1 एक्टिव हो जाएगा। थ्योरम नंबर 10.1 क्या कहता है? थ्योरम नंबर 10, अरे बन जा भाई बन जा। थ्योरम नंबर 10.1 कहता है कि अगर आपने किसी टेंजेंट को किसी सर्किल, किसी टेंजेंट को सर्किल के सेंटर से जोड़ दिया, रेडियस जोड़ दी टेंजेंट पे, तो परपेंडिकुलर होगी। यही तो है 10.1 थ्योरम। यस सर। तो बेटा OM को ज्वाइन करेंगे हम, we will join OM, OM join कर दिया। अरे सीधा बन जाना भाई, अरे क्या कर रहा है यार, ठीक है अब जैसा भी बन गया हो, ठीक है। तो sir OM will be perpendicular to PQ, ठीक है। तो सर बाय, हम कहेंगे बाय थ्योरम 10.1, अब क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट यूज होगा। By theorem 10.1 we can say that OM जो है वो परपेंडिकुलर है PQ के।
At M, at M, M point पर ये परपेंडिकुलर होगा। जल्दी से परपेंडिकुलर का निशान बना देते हैं। सर दिस इज परपेंडिकुलर, ठीक है, 90 डिग्री का अपन ने सिंबल बना दिया, ठीक है सर। अब अंदर वाले सर्किल को भूल जाओ सर, अंदर वाले सर्किल का काम खत्म हो गया। अब बाहर वाले सर्किल को पकड़ेंगे, ठीक है। देखो बड़े वाले सर्किल को पकड़ा और सर ये है कॉर्ड, उसके लिए कॉर्ड है ये, बाहर वाले सर्किल के लिए ये कॉर्ड है बेटा, भूलना मत। और ये पॉइंट एम है उस पे, और ये सेंटर है, सेंटर से एम पर परपेंडिकुलर बना दिया अपन ने, परपेंडिकुलर अपन छोटे वाले सर्किल से लाए। क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट है बेटा, याद करो कि कभी भी सर्कल चैप्टर में पढ़ा है आपने बेटा, क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट है क्या कि अगर, अब ये सर्किल बड़े वाले सर्किल के लिए बात हो रही है, in circle C two, C two है ना बड़ा वाला, हाँ, in circle C two, in circle C two, गौर से सुनना, कॉर्ड, कॉर्ड है बेटा, पी क्यू कॉर्ड है, chord P Q, chord P Q, जैसे ही हमने सेंटर से कॉर्ड पी क्यू पर परपेंडिकुलर ड्रॉ करी तो क्लास नाइन का थ्योरम ये कहता है कि अगर आप कॉर्ड के ऊपर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हो और वो भी सेंटर से, तो कॉर्ड बाइसेक्ट हो जाती है। तो क्या बोलोगे आप, फ्रॉम सेंटर ओ, पूरा लिखना पड़ेगा, from centre O, from centre O, O M perpendicular chord P Q, chord P Q. So by theorem, so by theorem, तो थ्योरम क्या कहता है कि सेंटर से आपने कॉर्ड पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दी, तो थ्योरम कहता है कि chord will be bisected. So by theorem chord PQ will be bisected, यही तो प्रूफ करना था, विल बी बाइसेक्टेड, यही हमें बेटा प्रूफ करना था, PM is equal to QM. लो भाई हो गया, ठीक है। मैं फिर बता देता हूं, छोटे वाले सर्किल के लिए ये पी क्यू टेंजेंट का काम करेगी, जैसे ही आप सेंटर से उसको मैच कर दोगे थ्योरम 10.1 एक्टिवेट हो जाएगा और बेटा फिर ये 90 डिग्री आ जाएगा, अंदर वाला सर्किल खत्म। बाहर वाले सर्किल के लिए पी क्यू एक कॉर्ड है जिसको हमने सेंटर से 90 डिग्री पर ज्वाइन कर दिया। थ्योरम है भाई कि कॉर्ड को अगर आप सेंटर से परपेंडिकुलरली कनेक्ट करा देते हो तो फिर कॉर्ड बाइसेक्ट हो जाती है। तो ये नाइन्थ क्लास के थ्योरम्स भी यूज हो रहे हैं बेटा, भूलना मत, ठीक है।
डन, ठीक है sir, example number one finished. वाह, चलो इस जल्दी से इसको इरेज करते हैं, लेट मी इरेज दिस। अब चलते हैं अपन एग्जाम्पल नंबर टू की प्रूविंग पे। थ्री में टाइम लग जाएगा थोड़ा सा, टू भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। मैं इसकी तो प्रैक्टिस तुम्हें करा दूँगा कम से कम चार पाँच बार एग्जाम से पहले। Most important M I Q, M I Q, M I Q बोले तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ठीक है, एम आई क्यू है भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल हल्के में मत लेना, नहीं तो तुम हल्के नहीं हो पाओगे, ठीक है। चलो ओके, इसमें फिगर नहीं दिया गया है, फिगर बनाएँगे बेटा। Two tangents TP and TQ are drawn to a circle with center O from an exterior point T. लो भैया एक सर्कल बनाते हैं, अरे थोड़ा सा रह गया, हाँ ठीक है, और एक एक्सटीरियर पॉइंट टी है बेटा, यहाँ टी ले लेते हैं, let us say this is T, P T and T Q, T P, T P और टी क्यू ज्वाइन करेंगे, T P and T Q join करेंगे, T P and T Q join कर दिया, ठीक है, ठीक है सर। तो सर ये हो गया लेट अस से टी पी और ये हो गया टी क्यू, ठीक है। एक सेकेंड रुकना, इसको थोड़ा सा अंदर कर दें, अभी ठीक है, हाँ अभी इट इज फाइन, ठीक है। इसको भी थोड़ा छोटा कर दें, अब सही है, परफेक्ट है, ठीक है, ओके सर। अब इन्होंने कहा कि पीटीक्यू, पहले सेंटर भी तो बनाओ भाई, सेंटर भी तो बनाओ, सेंटर ओ, पीटीक्यू भाई, पी ये हो गया और ये क्यू हो गया, क्यू हो गया, पी टी क्यू बेटा ये वाला एंगल, ठीक है, is equal to two times O P Q, O P Q लो, ओ पी को ज्वाइन करो और इसको ज्वाइन करो, ओ पी क्यू ये वाला एंगल। तो एक्चुअली <clears throat> ये अलग कलर से मैं, अ, सिंबल लगा रहा हूं, ये हमें बेसिकली गौर से सुनना, हमें ये प्रूव कराना है सर कि एंगल पी टी क्यू, अब इसको थोड़ा छोटा कर दें यार, है ना, थोड़ा, ओ, ओ, ओ उड़ गया भाई ये तो, हम्म, रहने दो, बड़ा बस स्पेस बना रहे बस, ठीक है, ठीक है, सही है, कोई दिक्कत नहीं, रहने दो, ठीक है। क्या प्रूव करना है वो लिखते हैं सर, टू प्रूव, क्या प्रूफ करना है? Okay, we have to prove PTQ, PTQ ये वाला <clears throat> angle PTQ is twice, twice बोले तो two times two into angle OPQ, angle OPQ, ये इक्वल करना है। गौर से सुनना बेटा, हो जाएगा। इन दोनों में से कोई एक एंगल एक्स मान लो, अपन एक काम करते हैं इसको एक्स मान लेते हैं, OPQ, OPQ इसको एक्स थीटा मान लो यार, थीटा एक्स नहीं थीटा मान लो, थीटा, ठीक है। सो लेट अस से कोई भी मान लो, जरूरी नहीं है इसको मानो, आप इसको भी मान सकते हो, ठीक है, किसी से भी हो जाएगा वो तो। Let angle OPQ is equal to theta, ठीक है। अब PTQ 2 थीटा आ जाएगा, देखो कैसे, तो गौर से सुनना, गौर से, ठीक है, गौर से सुनना बेटा, बहुत गौर से सुनना, ठीक है। देखो पहली बात तो थ्योरम नंबर 10.2 सबसे पहले लगेगा, 10.1 भी लगेगा, दोनों लगेंगे। देखो मैं बात कर रहा हूं थ्योरम नंबर 10.1, पहले 10.1 लिखते हैं। बाय थ्योरम 10.1, बाय थ्योरम 10.1, ठीक है सर, क्या है 10.1 बताता हूं। थ्योरम 10.1 है कि TPO 90 डिग्री होगा। TPO कैसे होगा भाई? OP रेडियस है, देखना ये रेडियस है, रेडियस और tangent point of contact P पे मिल गए, तो सर एंगल OPT 90 डिग्री होगा। Angle OPT is equal to 90 degree, ठीक है, कोई दिक्कत? नो सर, नो दिक्कत, नो दिक्कत। अगर ये 90 डिग्री होगा तो बेटा ये वाला एंगल निकाल लो यार, ये कितना होगा, जल्दी निकाल लो ये वाला एंगल, कैसे निकलेगा सर, ये तो थीटा है ना, तो OPT एक्चुअली में अपन लिख सकते हैं सर, इसको लिख सकते हैं OPQ, angle OPQ plus angle TPQ, angle TPQ, दोनों का एडिशन ही तो 90 हो जाएगा। यस सर, बिल्कुल सही बात है, इक्वल टू 90। बेटा OPQ को अपन ने थीटा माना है तो इसकी जगह अपन थीटा लिख देंगे, theta plus theta plus angle TPQ is equal to 90 degree. तो TPQ कितना आएगा, थीटा उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, angle TPQ is 90 minus theta, ठीक है। ध्यान देना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन आ गया ये।
बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन आ गया ये, ठीक है, ठीक है। T P Q 90 minus theta लिख देते हैं बेटा, टी पी क्यू ये आ गया 90 minus theta, let me just write, ऊपर लिख देते हैं 90 माइनस थीटा। अब तुम्हें एक चीज बताऊं, ये भी 90 माइनस थीटा होगा, क्यों होगा ये बताओ, तुम बताओ ये क्यों होगा 90 माइनस थीटा। ये भी यहां लिख देता हूं मैं सर 90 माइनस थीटा, ज्यादा ही दूर लिख दिया, यहां लिख देते हैं। ये भी होगा सर 90 माइनस थीटा। अब ये भी 90 माइनस थीटा क्यों होगा भाई, ये पूछ रहा हूं मैं आपसे, सोचो। ये बेटा आएगा बाय थ्योरम 10.2। अब देखो कैसे 10.2 काम करेगा, देखो बाय थ्योरम 10.2, अब 10.2 एक्टिव हो गया। क्या होता 10.2? 10.2 ये होता कि सर अगर कोई भी बाहर एक पॉइंट बना हो, सर्किल के बाहर एक पॉइंट, और उससे दो टेंजेंट्स बन जाएं तो वो दोनों टेंजेंट्स इक्वल होंगी। तो T is an exterior point for this circle, तो टीपी एक टेंजेंट और उसी से टीक्यू दोनों इक्वल होंगी, टीपी इक्वल टीक्यू, ठीक है। तो अपन क्या कहेंगे, TP is equal to TQ. बेटा वैसे तो आपको पूरा थ्योरम लिखना चाहिए। और अगर ट्रायंगल की बात करें टीपीक्यू, तो ध्यान दो बेटा, टीपीक्यू जो ट्रायंगल है उसमें दो साइड्स इक्वल है तो फिर दोनों एंगल भी इक्वल होंगे। ये दोनों साइड्स इक्वल है सर, है ना, ये टी है, ये पी है, ये क्यू है। ये, ये जो है ना थ्योरम, तो ये यहां से आ गया, ये दोनों साइड। अब इसके सामने ये एंगल है सर और इसके सामने ये एंगल है सर, तो ये दोनों भी तो इक्वल होंगे। थ्योरम सेज, एक थ्योरम है बेटा, क्लास नाइन्थ में ही पढ़ाया गया है कि अगर किसी ट्रायंगल में दो साइड्स इक्वल हैं तो उनके अपोजिट, उनके सामने वाले एंगल्स भी इक्वल होंगे। तो अगर टीपी और टीक्यू इक्वल हैं, देन बाय थ्योरम, देन पूरा थ्योरम ही लिख दूं क्या, इसको पहले छोटा कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। चलो देखो अपन लिखते हैं पूरा थ्योरम, कोई समस्या नहीं है। क्या है theorem? Angles opposite to equal sides in a triangle are equal. Angles opposite to equal sides in a triangle are also equal, are also equal, ठीक है। तो ये दोनों भी इक्वल होंगे। ये अपन के पास पता ही है, ये एंगल कितना है 90 माइनस थीटा, तो एंगल टी क्यू पी भी कितना होगा, therefore angle T P Q is equal to angle T Q P और दोनों ही बेटा 90 माइनस थीटा हो जाएँगे, ठीक है? ओके, बस खत्म होने वाला है बेटा, थोड़ा सा बचा, it will be over shortly. इस ट्रायंगल में लगा दो एंगल सम प्रॉपर्टी और खत्म करो इसको। 180 डिग्री होता है ना बेटा सम ऑफ टू एंगल्स, <clears throat> बस खत्म करें इसको। इस ट्रायंगल में लगा दो sum of two, sum of three angles in a triangle, या ट्रायंगल के अंदर के इंटीरियर एंगल्स के सम 180 होते हैं। ये वाला थ्योरम बेटा अपन लगा देंगे और बढ़िया तरीके से कर देंगे सॉल्व, हमारा आंसर या प्रूविंग आ जाएगी। देखो कैसे, ये एंगल का नाम क्या है, पीटीक्यू, और पीटीक्यू ही चाहिए अपन को। देखो पीटीक्यू आ जाएगा, बड़े आराम से आ जाएगा, ठीक है। चलो देखते हैं। तो सर एंगल सम प्रॉपर्टी लग रही है इस ट्रायंगल में, एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है, यस सर, ठीक है। चलो PTQ, angle PTQ, angle PTQ plus 90 minus theta, 90 minus theta, angle PTQ plus angle, इसका नाम है TPQ, TPQ, TQP plus TPQ is equal to 180 degree, ठीक है, यस सर। देखो भाई पीटीक्यू अपन को निकालना है तो पीटीक्यू को तो पीटीक्यू ही लिखो, कोई इससे छेड़खानी मत करो। एंगल टीपीक्यू, टीपीक्यू कितना है 90 माइनस थीटा, ये कितना है सर, ये भी 90 माइनस थीटा, लिखो दोनों की जगह 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा प्लस इसकी जगह भी सर अपन 90 माइनस थीटा ही लिखेंगे, 90 minus theta is equal to 180, ठीक है बेटा। तो 90 90 180 हो जाएगा angle PTQ plus 180 degree, 180 हो गया, माइनस टू थीटा बेटा, थीटा प्लस माइनस थीटा और माइनस थीटा, माइनस का two theta is equal to 180, ठीक है। इन दोनों को अपन उधर भेज देंगे बेटा, angle PTQ is equal to ये 180 है, जैसे ये 180 उधर गया माइनस का हो जाएगा, जैसे ये टू थीटा वहाँ गया माइनस से प्लस का टू थीटा हो जाएगा, 180 से 180 कट गया, क्या बचा बेटा, angle PTQ is equal to sir two theta, two into theta. और थीटा किसको लेट किया था बेटा अपन ने, थीटा लेट किया था OPQ, तो थीटा की जगह अब हम वापस से OPQ रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ OPQ रख देंगे, angle PTQ is equal to two angle, इसकी जगह ओ पी क्यू लिखेंगे, ओ पी क्यू। और बेटा देखो यही हमको प्रूव करना था, P T Q is equal to two O P Q, P T Q is equal to two O P Q. लो भाई हो गया प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड, खत्म। ठीक है, डन। <clears throat> चले आगे चले, थर्ड और करते हैं और उसको फिनिश करते हैं अपन जल्दी से। ठीक है, थर्ड और करते हैं क्योंकि थर्ड, अ, लेंदी है, थर्ड में समय लगेगा। ये है थर्ड, लेंदी तो नहीं है लेकिन हाँ थोड़ा सा टाइम ज्यादा ले जाएगा। ये है भाई अपने पास बढ़िया वाला सा फिगर जो बड़ा ही खतरनाक सा लग रहा है देखने में, पर एक्चुअली है नहीं, बहुत ही क्यूट सा फिगर है, तो टेंशन नहीं लेने का, बहुत ही नॉर्मल है और फिगर इतना कुछ टफ नहीं है। ठीक है, देखो पढ़ते हैं question. PQ is a chord of length 8 centimeter of a circle of radius 5 centimeter. The tangents P, the tangents at P and Q intersect at T. Find the length TP. ये निकालना है भाई। देखो मेरी पहली बात सुनना, ठीक है, सबसे पहली बात सुनो तुम मेरी, स्टेप बाय स्टेप देखना इस क्वेश्चन को, ठीक है। देखो पहले मैंने बनाया बेटा ये सर्कल, फिर मैंने बनाई पी क्यू कॉर्ड और फिर मैंने बनाया सेंटर। जैसे ही मैंने सेंटर को पी से ज्वाइन करा तो ऑलरेडी दिया हुआ था ज्वाइन करके, तो अपन ने पी ओ लिख लिया बेटा, लेकिन ये ज्वाइन करके नहीं दिया ओ क्यू, पर अपन इसको ज्वाइन करेंगे। बताओ क्यों, मैं बताता हूं क्यों। जैसे इसको ज्वाइन करेंगे और, और ध्यान दो आर ओ भी बनाएँगे बेटा, आर ओ, ये आर ओ गया, इसलिए बनाएँगे बेटा कि हमें सबसे पहले प्रूफ कराना है कि ये परपेंडिकुलर है, ठीक है, हमें ये प्रूफ कराना है। क्या प्रूफ कराना है sir? O R is perpendicular to P Q, जो जबकि यहां दिया नहीं है परपेंडिकुलर, देख लो यहां दिया नहीं है बेटा, यहां ओ आर परपेंडिकुलर नहीं दिया। अगर ये परपेंडिकुलर आ जाएगा तो होगा क्या उससे बताओ, अगर ये परपेंडिकुलर आ जाए तो क्या होगा क्या उससे, कोई बताए? हम्म, क्या हो सकता है? <clears throat> नहीं आ रहा है। <laughs> चलो तो बात ऐसी है कि जैसे ही अपन को ये परपेंडिकुलर मिल जाएगा बेटा अपन सीपीसीटी से। देखो परपेंडिकुलर भी कैसे मिलेगा बेटा, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट करेंगे, कॉन्ग्रुएंट करने के बाद गौर से सुन लो बेटा, कॉन्ग्रुएंट करने के बाद बेटा अपन क्या करेंगे, इन दोनों को सीपीसीटी से इक्वल करा लेंगे, दोनों को एक्स एक्स मान के दोनों को 90 90 अपन, क्योंकि लीनियर पेयर है ना, x plus x will be 90 180 degree तो हो जाएगा, ठीक है। सब समझ गए, समझ गए? यस और नो जल्दी बताओ, समझ गए ना? यस सर बिल्कुल समझ गए, 110% समझ गए, ठीक है, ओके। तो कॉन्ग्रुएंट तुम करा लेना, कॉन्ग्रुएंट तुम करा लेना, मैं डायरेक्ट सीपीसीटी से ये 90 लेकर चलता हूं, ठीक है, I am taking it 90 degree, ठीक है, ओके। बात समझ में आ गई? 90 डिग्री मान लूं इसको कि नहीं मानूं, कि कॉन्ग्रुएंसी करा के दिखाऊं? एक और तरीका है इसको परपेंडिकुलर दिखाने का, एक और तरीका है इसको परपेंडिकुलर दिखाने का, और वो क्या है दोस्त, उसको भी समझ लेते हैं कि एक और तरीका क्या है सर परपेंडिकुलर दिखाने का। मैंने क्या बोला बेटा, एक और तरीका है, और वो तरीका एक्चुअली तुम्हें याद रखना पड़ेगा, वो तरीका तुम्हें याद रखना पड़ेगा। देखो उसमें तुम्हें कॉन्ग्रुएंसी करानी नहीं पड़ेगी, पर अगर याद रख पाओ तो अच्छी बात है। देखो होता क्या है कि जैसे ही अपन ने P की मदद से, जैसे ही अपन ने P की मदद से और T की हेल्प से TP और TQ बनाई, TP और TQ बना ली, जैसे अपन ने ये दो लाइंस बनाई तो ये दो लाइंस तो होती हैं इक्वल, ये तो थ्योरम 10.2 कहता है कि भैया ये दोनों इक्वल होंगे, है ना, 10.2 याद है ना, हाँ। और जैसे ही बच्चों अपन, याद रखना बेटा, याद रखने वाली चीज है, जैसे ही अपन T को O से ज्वाइन करते हैं तो याद रखना बेटा, ये मैं NCERT के अकॉर्डिंग बता रहा हूं जो NCERT में, <clears throat> तो होता क्या है कि जो TO है ना, TO ये एंगल बाइसेक्टर होती है बेटा PTQ इसकी, और इसकी भी POQ, ये याद रखना है तुम्हें, एक तरह से ये भी थ्योरम मान सकते हो कि सर TO क्या होगा, सर TO जो है या OT आप कुछ भी कह सकते हो सर, ये, ये एक एंगल बाइसेक्टर होता है। ये क्या होता है बेटा, एक एंगल बाइसेक्टर होगा। अगर आप T एक्सटीरियर पॉइंट को सेंटर ऑफ सर्कल से ज्वाइन कर दो तो ये दोनों ज्वाइन होते साथ PTQ POQ, centre पे पूरा एंगल बनता है जो वो, और यहां एक्सटीरियर एंगल पे जो पूरा एंगल बनता है ये, इन दोनों को बाइसेक्टर होता है, इन दोनों को बाइसेक्ट करता है कौन, सेंटर से टेंजेंट, एक्सटीरियर टेंजेंट के बाहर वाला पॉइंट ज्वाइन करने वाली लाइन, तो ये हो जाएगा एंगल बाइसेक्टर। एंगल बाइसेक्टर कौन से एंगल बाइसेक्टर, दो angle sir, PTQ, angle PTQ, ठीक है, और as well as angle POQ, angle POQ।
ठीक है, याद रखना, ठीक है। और इतना लिख के आप क्या लिखोगे, ज्वाइन टी ओ, मैं बोल दे रहा हूं ओरली, ज्वाइन टी ओ आप लिख दोगे, ज्वाइन टी ओ। चलो अच्छा मैं ही लिख देता हूं, ठीक है, यहां लिख देता हूं मैं, जो इन्होंने ज्वाइन करके दिया ना डॉट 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 करके, वही join T O, T O is angle bisector of, T O is an angle bisector, angle bisector of किसकी एंगल बाइसेक्टर है बेटा, पीटीओ, पीटीक्यू सॉरी, हाँ पीटीक्यू ऑफ पीटीक्यू, ये तो बना नहीं है इधर, तो पीटीक्यू लिखेंगे। Therefore PQ and TO are perpendicular, ये याद रखना है तुम्हें, PQ and TO are perpendicular. तो बिना कॉन्ग्रुएंसी के आप ऐसे परपेंडिकुलर बोल सकते हो, ठीक है। दिस इज फुली वैलिड, ये आप NCERT में भी देख सकते हो, सेम टू सेम NCERT में दिया गया, तो ये NCERT वाला कॉन्सेप्ट हो गया, ठीक है सर, ठीक है। तो यहां से अपन को ये 90, ये 90, ये 90, सब 90 90 आ गए, परपेंडिकुलर अपन ने पता लगा लिया, तो यहां अपन ने परपेंडिकुलर लिख दिया, ठीक है। आई एम इरेजिंग दिस, अब मैं इरेज कर रहा हूं इसको, ठीक है, ठीक है सर, इसको इरेज कर दिया, ठीक है। अब गौर से सुनना बेटा, गौर से सुनना, ये अपना पी था, ठीक है, देखना गौर से देखना बेटा, अपन ने अभी हाल सर ओ से आर जो बन रही है वो परपेंडिकुलर साबित कर दी, ये आर है। अब क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट याद करो, क्या कॉन्सेप्ट याद करो, O R is perpendicular to chord P Q, O R is perpendicular to chord P Q, तो सर कॉर्ड तो बाइसेक्ट हो जाएगी, थ्योरम कहता है chord will be bisected by theorem, by theorem chord will be bisected, मतलब पी आर और क्यू आर इक्वल हो जाएगी, P R is equal to Q R. बात समझ में आ गई? यस सर आ गई। पूरी एट है, पूरी एट है, तो पी आर कितना हो जाएगा फोर, क्यू आर कितना हो जाएगा फोर, तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा फोर सेंटीमीटर ईच। बात समझ में आ गई? ये पहला पड़ाव पार हो गया, पड़ाव पार हो गया कौन से क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर वन का। क्वेश्चन नंबर वन कह रहा हूं यार, सॉरी, एग्जाम्पल नंबर थ्री का पहला पड़ाव पार कर लिया अपन ने, पहला अध्याय, पहली स्टेज अपन ने पार कर ली, ठीक है सर। <clears throat> अब दूसरी स्टेज है जो हमें लेट एक्स करके भी कर सकते हैं या सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अपन पहले सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल से देख लेते हैं। गौर से सुनना मेरी बात बेटा, गौर से सुनना मेरी बात। देखो अपन बनाते हैं बच्चा ये वाला ट्रायंगल, TPO, this is TPO, TPO, और यहां ये 90 है, यस सर, है 90, यस सर। यहां ये 5 सेंटीमीटर है, हाँ सर बिल्कुल है, ठीक है, पक्की बात, यस सर। ये कितना है बेटा, ये कितना है, ये O R plus T R है, ठीक है। अभी उसको छोड़ो, अभी उसको छोड़ो, उसकी मर-, उसकी जरूरत नहीं है। अब दूसरा ट्रायंगल कौन सा बनाना है जो सिमिलर प्रूफ कराना है वो देख लो। पी आर ओ ये बनाना है सर, कौन सा पी आर ओ, कौन सा पी आर ओ, कौन सा पी आर ओ सर बनाते हैं ट्रायंगल पी आर ओ, ये हो गया पी आर ओ, ठीक है, yes sir, this is P, this is R and this is O. ये हो गया सर एट सेंटी, नहीं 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 नहीं, नहीं, फोर, फोर, फोर सेंटीमीटर हुआ बेटा, ये, ये फोर है, ये फाइव है, ठीक है। अब मेरी बात सुनना, 90 ये भी है, 90 ये भी है, ठीक है बच्चों। दोनों ट्रायंगल्स में एंगल ओ कॉमन है, दोनों ट्रायंगल्स में एंगल ओ कॉमन आ रहा है, आ रहा है ना एंगल ओ, ठीक है सर। चलो दोनों को एंगल एंगल से सिमिलर कराते हैं, ठीक है। तो गौर से सुनना, angle this equal angle this, <clears throat> इसका नाम मैं यहां से लिखता हूं ओपीटी, जहां पर एंगल ओ पे निशान लगा, angle OPT is equal to angle ORP लिखना पड़ेगा, ओआर ओ, एंगल ओआरपी, ठीक है सर, है ना, कॉमन है दोनों, ठीक है। आ, अब अपन लिखेंगे पीओटी, पीओटी, पी जो 90 डिग्री है उससे नाम शुरू कर रहा हूं, तो यहां आर से शुरू होगा 90 degree, ROP, POT is equal to ROP, POT is equal to ROP. अगर आपने नाम सही से लिख लिया तो ही आप सिमिलैरिटी ऑफ ट्रायंगल सीख पाओगे, ठीक है। और जैसे ही बेटा अपन ने ये लिखा, ये हो गया सर, यहां अपन लिख देते हैं, अ, 90 डिग्री ईच बाय थ्योरम, और यहां लिखेंगे अपन बेटा कॉमन पीओटी, हाँ ये कॉमन है, कॉमन, ठीक है, ओके। तो भैया ये एंगल एंगल से हो गए सिमिलर, आपने ट्रायंगल चैप्टर पढ़ रखा है तो आपको समझ में आ जाएगा। By angle angle criteria, by angle angle rule of similarity triangle. अब ट्रायंगल के नाम लिखना बड़ा जरूरी है सर, वही, वही तो खेल है पूरा, ट्रायंगल के नाम लिखना ही तो खेल है पूरा। सुनना मेरी बात सुनना, ओ से शुरू करते हैं, जो है अपना सिंगल वाला, तो सिंगल वाला यहां ओ है, तो ओ से शुरू करेंगे ओपीटी, तो ओआरपी, सिंपल, बहुत आसान होता है बेटा। ओ मुझे पहले बहुत टफ लगता था जब मैं पढ़ता था ना, तो मुझे यार ऐसा लगता था कैसे सही नाम निकाले जाए ट्रायंगल के, आराम से आ जाते। ओ तो इसका भी ओ बेटा, यहां पर भी ये वाला निशान लगा, यहां पर भी ये वाला निशान लगा। फिर 90 की तरफ जाते हैं, ओपीटी, तो 90 की तरफ जाओ, यहां से ओआरपी खत्म, ओपीटी ORP. अब बच्चों जब दो ट्रायंगल सिमिलर हो जाते तो उनके कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियोज इक्वल आते। <clears throat> तो OPT सिमिलर है ट्रायंगल किसके, ORP के, ट्रायंगल ORP। चलो तो यहां पर लिखना पड़ेगा रेशियोज ऑफ कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स, पूरा लिखना पड़ेगा अपन को, ratios of corresponding sides, corresponding sides of similar triangles are equal, of, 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 of similar triangles are equal, are equal, ठीक है, ओके। तो इसका मतलब OP अपॉन OR, अगर मैं कहूं OP तो तुम कहोगे अपॉन OR, रेशियो निकालना है ना, OP अपॉन OR। मैं ट्रायंगल्स नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं ट्राई, मैं ये सोच के पढ़ा रहा हूं कि आपको ट्रायंगल्स चैप्टर आता है तभी आपको ये समझ में आएगा। फिर मैं बात करूं PT तो आप कहोगे RP, है ना, इज इक्वल टू इक्वल होगा बेटा PT upon RP, PT upon RP, ठीक है। तीसरी साइड भी, तीसरी भी लिख लेते हैं। तीसरा क्या आएगा सर, तीसरा आएगा OT upon OP, OT upon OP, जबकि इसका, इसका कोई यूज नहीं है, पता है, इसका कोई यूज नहीं है, ठीक है। चलो इसको अभी काट नहीं रहे, ठीक है सर। अब अपन वैल्यूज पुट करेंगे बेटा। ओपी देखो कितना है, ओपी है 5, तो यहां 5 लिखेंगे, अपॉन OR देखो बेटा, OR, OR नहीं है सर तो OR की जगह अपन OR ही लिखेंगे, इक्वल PT देखो बेटा, PT, PT की जगह PT लिखेंगे, ठीक है सर, अपॉन RP, RP 4 है सर, ठीक है, is equal to OT, OT कुछ नहीं है सर, OP 5 है, OT अपॉन 5, ठीक है। Let me just, just check for once, एक बार मैं चेक कर लूं जरा, <clears throat> ठीक है सर। अ, अगर मैंने OPT इसका नाम दिया OPT, ठीक है, तो इसका नाम होगा ORP, बिल्कुल सही है, OPT ORP, ठीक है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, अपन को निकालना क्या है सर, अपन को निकालना है, <clears throat> कहां चला गया, PT, अपन को PT निकालना है, ठीक है, we have to calculate PT here, ठीक है, अपन को PT कैलकुलेट करना है। अब इन रेशियोज को कैसे मैनेज करें कि PT कैलकुलेट हो जाए और हमारे पास हमारा आंसर आराम से निकल के आ जाए, सोचो, ठीक है। अब तुम सोचोगे कि सर PT कैसे निकालेंगे अपन, how can we balance PT। भाई देखो, अगर हमने PT का n के साथ कैलकुलेशन करा तो 4 इंटू ओ टी अपॉन 5 आ जाएगा, n के साथ करा तो 5 इंटू 4 यानी 20 अपॉन ओ आर आ जाएगा, आएगा ही नहीं सर PT। चलो तुम्हें एक चीज बताता हूं, गौर से सुनना, ठीक है, गौर से सुनना, उसके लिए मुझे, आ, स्पेस चाहिए पड़ेगा। चलो यहां, यहां देखते हैं, यहां इधर आ जाओ, ठीक है, गौर से सुनना बेटा।
ये चीज समझानी पड़ेगी मुझे, नहीं तो तुम समझ नहीं पाओगे। नहीं तो डायरेक्ट मैं NCERT का इसलिए नहीं कराया मैंने डायरेक्ट, क्योंकि NCERT में अगर तुम्हें पढ़ना ही है तो बुक देख के पढ़ लोगे तुम। समझो कि उन्होंने ऐसा क्यों लिखा, बिकॉज NCERT के एग्जाम्पल्स अपन सॉल्व कर रहे हैं तो समझेंगे, ठीक है। ये, अ, T R O P, T R O P, ठीक है, टी आर ओ पी जल्दी देख लो, टी आर ओ पी बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं बेटा, ध्यान देना, क्योंकि, अ, ट्रायंगल्स चैप्टर से तुम्हारा पाइथागोरस थ्योरम वाला तो सेगमेंट कट गया, इसलिए तुम्हें ये चीज पता नहीं है। टी आर ओ पी, बेटा ये अपने पास जो 90 90 है जरा उनको मार्क कर लेते हैं। सर ये 90 डिग्री है और ये 90 डिग्री है। तो मैं एक चीज बताता हूं, सुनना गौर से। <clears throat> अगर राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर दो राइट एंगल ट्रायंगल और बन जाएं, ये है बेटा, ये भी राइट एंगल है और ये भी राइट एंगल है, ठीक है। अगर राइट एंगल ट्रायंगल, देखो ये बड़ा राइट एंगल ट्रायंगल है टीपीओ जो 90 डिग्री है, है ना, इसके अंदर दो और राइट एंगल्स बन जाएं, देखो ये एक और एक ये, ठीक है। तो तुम याद रखना कि सर बहुत गौर से सुनना, जैसे ये 1 है, ये 2 है और ये पूरा 3 है। पूरा का पूरा जो बड़ा वाला है टीपीओ, जो ट्रायंगल टीपीओ है, बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल बेटा, वो इन दोनों से सिमिलर होता है, दोनों से अलग-अलग, ठीक है। जैसे मैं बात करूं इस सेकंड वाले की, तो सेकंड वाले का जैसे ही अपन ने, अ, अ, टीपीओ नहीं, इसका अपन लिखते हैं ओपीटी, ओपीटी, ठीक है, ये बड़ा वाला ट्रायंगल हो गया। ये ओ आर, देखो O P T O R P के सिमिलर होगा, ओ आर पी। और ये नई बात नहीं है, ये सेकंड से हो गया, ये अपन ने इधर कराया, देखो ओपीटी ओआरपी, देखो ओपीटी ओआरपी अपन करा चुके हैं, है ना। ऐसे ही बच्चों अगर अपन इस पूरे का सेकंड के साथ तो करा चुके, इस पूरे का अगर 1 के साथ भी कराना चाहे तो भी हो जाएगा, जी हाँ। तो triangle TPO, TPO, TPO will be similar to triangle TRP, TRP, triangle T, TRP नहीं यार, सॉरी टीपीआर, रुक तो जाओ, टीपीओ राइट एंगल को बीच में लिया तो इधर टीआरपी लेंगे, टीआरपी, टीआरपी। तो सर ये, ये दोनों ट्रायंगल सेम है, ये दोनों ट्रायंगल तो बड़े बड़े ट्रायंगल है, दोनों के नाम थोड़े से पलट के लिख दिए बस। तो सर बात ऐसी है कि जब एक बड़ा राइट एंगल ट्रायंगल हो, उसके अंदर दो छोटे छोटे राइट एंगल ट्रायंगल बन जाएं, किस प्रकार कि उसके हाइपोटेन्यूज पर, ये पूरा हाइपोटेन्यूज है 90 के सामने, उस पर एक परपेंडिकुलर लाइन आ जाए और दो राइट एंगल छोटे छोटे बन जाएं, तो वो बड़ा वाला फर्स्ट और सेकंड छोटे छोटे दोनों राइट एंगल से सिमिलर, राइट एंगल ट्रायंगल से सिमिलर होता है, याद रखना। और अगर ये ट्रायंगल इसके सिमिलर है और ये ट्रायंगल इसके सिमिलर है, दोनों एक ही चीज है, तो ये दोनों भी तो आपस में सिमिलर हो जाएंगे। ये चीज पकड़नी है बेटा अपन को, अपन को ये चीज पकड़नी है कि हाँ सर छोटे छोटे दोनों ट्रायंगल भी आपस में सिमिलर होंगे, यानी ट्रायंगल ओ आर पी will be similar to triangle TRP. समझे क्या? ORP is similar to TRP नहीं, टीआरपी नहीं, टीआरपी नहीं, ये ट्राइंगल का नाम गलत लिखा है। ओआरपी <clears throat> ऐसे करते हैं, देखो बढ़िया ट्रिक बताऊं तुम्हें। ओआरपी, ठीक है, ओआरपी कहां? ओआरपी, तो टीआरपी नहीं बोलना, पी से ही आ जाओ, पीआरटी, पीआरटी आ जाएगा। ORP will be similar to PRT. समझे क्या? समझे क्या? ओआरपी, ऐसे देखो नाम देने का भी तरीका होता है बेटा, ठीक है, नाम देने का भी तरीका होता है। जैसे मैं अगर इस फर्स्ट वाले का नाम ऐसे लूं, देखो ऐसे टीआरपी, टीआरपी, मैं ऐसे गया बेटा, यहां से शुरू करा और यहां पहुंच गया। तो फिर उस दूसरे वाले ट्रायंगल का नाम इधर ही से शुरू करो, पी से, पीआरओ, पीआरओ, है ना। तो ये होगा ट्रायंगल टीआरपी, जो छोटे ट्रायंगल्स हैं will be similar to triangle PRO, ये कर सकते हैं। या फिर ये ORP, ORP similar to PRO, वहीं से लौटो, PRT, PRT, sorry PRT, तो दोनों सही है, चाहे ये यूज कर लो या ये यूज कर लो, अपन इसको उठा लेंगे या उसको उठा लेंगे, किसी एक लाइन को यूज करते हैं। TPR similar PRO, TPR similar PRO, ठीक है, ये इससे नहीं होगा बेटा, इससे बिद गए अपन, टीपीआर सिमिलर पीआरओ, इससे बिद चुके हैं तो ये नहीं होगा, ठीक है, इसको हटा देते हैं, इसको भी हटा देते हैं। तो सर बेसिकली बात यह है कि हमने जैसे ही जैसे ही हमने ये देखा तो हम समझ गए T T R P, T R P था ना, हाँ T R P, T R P, P R O, दो अलग अलग ट्राइंगल्स हैं जो राइट एंगल है। तो sir triangle T R P will be similar to triangle T, P R O, P R O, दोनों अलग अलग बना लो बेटा, दोनों अलग अलग बना लो और उनकी मार्किंग्स कर लेते हैं। circles में ट्राइंगल्स पढ़ रहे हैं अपन, देख रहे हैं? चलो टी, एक सेकेंड, जस्ट अ सेकेंड, जल्दी से देख लो, इसको कर लो, ठीक है। चलो नाम लिख लेते हैं, टी आर पी वो है टी आर पी और ये हो जाएगा पी आर ओ, ये राइट एंगल है, ये राइट एंगल है। नाम का खेल है बेटा, पूरा नाम का गेम है, ठीक है। चलो क्या क्या है हमारे पास, ये एट है बेटा, दोनों एट है, पी आर और पी आर दोनों एट है, ये फाइव है, ठीक है। और, और भी तो था यार कुछ, एट नहीं है ये, ये एट नहीं है sir, this is not eight, this is four, ये एट का आधा हो गया था, फोर है ये, ठीक है। और कुछ है क्या?
और कुछ नहीं है। अरे हाँ यार पाइथागोरस भी तो लगा सकते हैं, ये ये थ्री हो जाएगा ना, दिस इज थ्री, पाइथागोरस लगा के ये थ्री हो जाएगा। कैसे हो जाएगा थ्री? देखो ना, ये 90 डिग्री अपन करा ही चुके हैं, ये फोर है, ये फाइव है, तो इसमें पाइथागोरस लगा देंगे कि sir hypotenuse square is equal to four square plus R O square, है ना। तो five square twenty five is equal to four square अपना हो जाएगा तुम्हारा क्या नाम से sixteen plus R O square. यार आर ओ आ गया तो फिर तो आंसर उसी से निकल आता, याद ही नहीं रहा, फालतू में रेस कर दिया यार। Minus sixteen is equal to R O square, हाँ यार उससे आंसर आ जाता बच्चा। Nine is equal to R O square, R O is equal to three. लो सर, तो बस यहां पर आप रख देते हैं टी आर अपॉन, अपन को पता है कि वो रेशियो सेम होंगे, T R upon P R equal R P upon R O equal T P upon P O. ठीक है, चलो वैल्यू रखते हैं। T R upon P R, T R upon P R, T R नहीं पता लिख दो ऐसे, T R upon P R, P R क्या है यार, पी आर है four equal P R four, R O, R O three is equal T P निकालना है, पी ओ, पी ओ फाइव है, ठीक है बेटा, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो, आंसर आ जाएगा। T P is equal to five into four, five four twenty upon three centimetre, this is our answer. यही अपना आंसर है बेटा, ठीक है, दिस इज आवर आंसर। इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करा दो, you will get your answer, done. ठीक है, चलिए मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। इसको भाई क्लीन करते हैं, क्लियर करते हैं। सर इसको साफ कर दो, क्लियर कर दो, और अब अपन चलते हैं खात्मे की तरफ, because the session is over. I hope आपको सेशन समझ में आया होगा। तीनों एग्जाम्पल पढ़ लेना, सेकंड और थर्ड एग्जाम्पल बहुत जरूरी है, <coughs> एग्जाम पर्पज से एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप हमारी वेबसाइट पर जाना चाहें तो वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com. Website जैसे ही ओपन होगी अपनी क्लास सेलेक्ट कर लेना, सब्जेक्ट सेलेक्ट करना, चूज करना, और जो चैप्टर आपको पढ़ाई करनी है जिस चैप्टर की उस वो चूज करना, उस पर क्लिक करना, आपके सामने उस चैप्टर से रिलेटेड सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्म में, सीक्वेंस फॉर्म में आ जाएंगे। और बढ़िया से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना, अपनी पढ़ाई बूस्ट करना और एग्जाम में टॉप करने की तैयारी करना। जल्दी मिलेंगे next video, till then happy learning, take care, bye.